Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे, और अगर ऐसा नहीं है तो अपना ख्याल रखना शुरू कर दीजिए, ठीक है। एक और बात, कल मैंने वीडियो इसलिए नहीं डाली क्योंकि मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की थी, क्योंकि मेरे घर पे गेस्ट आ गए थे और आजकल तो किसी न किसी का आना जाना लगा ही रहता है। और हाँ, एक और बात, आज मैं इस फ़ैन फिक्शन का लास्ट पार्ट शेयर कर रही हूँ। इसके बाद मैं कुछ दिनों तक, मेरे ख्याल से दस पंद्रह दिनों तक कोई स्टोरी शेयर नहीं करने वाली। और फिर उसके बाद दस पंद्रह दिनों बाद मेरा मतलब मैं ना वन शॉट फ़ैन फिक्शन की बरसात कर दूँगी। मैं इतने फ़ैन फिक्शन बरसाऊंगी ना कि आप सब बारिश में भीग जाओगे। <laughs> मेरा मतलब है सुन सुनकर परेशान हो जाओगे। अरे ठीक है ठीक है, मुझे बताइए मत, मुझे पता है कि मैं कुछ ज़्यादा ही बकबक कर रही हूँ आज की वीडियो में। ठीक है, अपने बकबक को ख़त्म करती हूँ और करते हैं फिर वीडियो स्टार्ट। अब आप सब हेडफोन पहन लो, ये तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है क्यों, ठीक है। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि वांगची को पता चल गया था कि वीइंग ही उसका बेस्ट फ्रेंड बीबी है, जिससे वो रोज़ रात में बात किया करता था सोने से पहले। अभी वांगची नीचे बैठा हुआ है, उसके हाथ में वीइंग का फ़ोन है, वो पुरानी चैट पढ़ रहा है एक दूसरे की। उसकी आंखों से आंसू निकलना शुरू हो गए हैं, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि वो अब क्या करे। क्या अभी भी वांगची को वीइंग से बात करनी चाहिए, उसका नाम जानने के बाद, उसकी पहचान जानने के बाद, या फिर उसे वीइंग को सब कुछ बता देना चाहिए कि उसे पता चल गया है कि वो दोनों ही एक दूसरे के ऑनलाइन फ्रेंड हैं जिनसे वो रोज़ बात किया करते हैं। अब वांगची क्या करेगा? वांगची आराम से नीचे बैठा हुआ है, फ़ोन की तरफ देख रहा है, कभी विंग की तरफ देख रहा है। उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। वो बेचारा परेशान हो गया है, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि उसे क्या करना चाहिए। क्या उसे विंग को बता देना चाहिए? पर वो कैसे बताएगा विंग को? और अगर ये सब मैंने विंग को बता भी दिया तो क्या वो मुझसे फिर भी दोस्ती रखेगा? क्या वो मुझसे बात करना छोड़ देगा? हे भगवान, आपने आपने ये सब क्यों किया? मेरे साथ ही क्यों? मुझे क्यों पता चल गया कि ये विंग था? काश काश विंग को पता चल जाता। अगर विंग को पता चलता तो वो क्या करता? वो तो मुझे बता देता ना। हम्म, ठीक है, मैं भी विंग को बता दूंगा सब कुछ, पर उसके लिए तो मुझे हिम्मत चाहिए। मुझे नहीं लगता कि मैं विंग से नज़रें भी मिला पाऊँगा। मुझे हिम्मत जुटानी होगी विंग को सब बताने के लिए। पर अगर मैं ये सब कुछ विंग को बताऊंगा तो कहीं वो मुझसे दोस्ती ना तोड़ दे। कोई बात नहीं, पर फिर भी मुझे बताना होगा। हम्म, मैं बताऊंगा, मैं ज़रूर बताऊंगा। वांगची खड़ा होता है, बेड पे चला जाता है। यही बार बार दोहराता है कि मैं ज़रूर बताऊंगा, उसके लिए मुझे बहुत सी हिम्मत चाहिए, मुझे हिम्मत जुटानी होगी, कुछ भी करके मुझे विंग को बताना है। हम्म, ये बोलते बोलते वांगची सो जाता है। अब सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांगची की आंखें खुलती हैं। जैसे ही वो उठता है तो उसे पता चलता है कि रूम में कोई भी नहीं है। पर ये कोई हैरानी की बात नहीं थी, उसे पता था कि रूम में कोई भी नहीं होगा, क्योंकि उसे पता है कि विंग सुबह सुबह रनिंग के लिए जाता है।
अब वो खड़ा होता है और फिर वॉशरूम चला जाता है। अब आधे घंटे बाद वांगची अभी भी वॉशरूम में ही था। विंग आता है तो देखता है रूम में कोई नहीं है। अब विंग वांगची को आवाज़ लगाता है। वांगची अंदर शावर ले रहा था। वांगची बताता है विंग को। वांगची तो अभी भी सोच ही रहा था कि कैसे बताऊंगा विंग को। फिर से विंग आवाज़ लगाता है वांगची को और जल्दी निकलने के लिए बोलता है, जिस पे वांगची हाँ का जवाब देता है। वांगची तो अभी भी सोच रहा था कि यार मैं कैसे विंग का सामना करूँगा, उसका तो बाहर आने का मन ही नहीं है, शायद अगर उसका बस चले तो वो आज वहीं पर रहे <laughs> पर ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अब विंग बाहर आराम से बेड पे बैठ जाता है अपने, सोचता है यार क्या करूं, सर थोड़ा भारी भारी लग रहा है, ज़रूर ये ड्रिंक की वजह से होगा, मुझे रात पीनी नहीं चाहिए थी, उस वैसैंग को तो मैं छोड़ूंगा नहीं। हम्म। अरे हाँ, रात में रात में तो मैं बहुत ज़्यादा नशे में था और वाइट बनी मेरा इंतज़ार कर रहा होगा, मैंने उससे बात भी नहीं की होगी। मेरा फ़ोन कहाँ है? अब विंग अपना फ़ोन ढूंढता है और फिर चेक करता है। अब वो देखता है कि उसने तो रात में वाइट बनी से बात की थी, पर उन्होंने एक दूसरे को गुड नाइट ही नहीं बोला। ऐसे कैसे हो सकता है? वो तो रोज़ एक दूसरे को गुड नाइट बोल कर ही सोते हैं, ऐसे थोड़ी ना होता है। क्या हुआ था? मेरी लड़ाई तो नहीं हुई इसके साथ? नहीं, मुझे तो ऐसा कुछ भी याद नहीं, पर मुझे तो कुछ भी याद नहीं है। हम्म, कोई बात नहीं, वो जल्दी सुबह उठ जाता है, मैं उससे पूछ लेता हूँ। विंग मैसेज करता है वांगची को, मेरा मतलब है वाइट बनी को। अब लगातार विंग मैसेज करता रहता है, करता रहता है वाइट बनी को। जितनी बार वो मैसेज करता है, जब जब वो मैसेज करता है तब तब वांगची का फ़ोन बजता है। विंग परेशान हो गया था वांगची के फ़ोन से। वांगची कभी अपने फ़ोन को साइलेंट पे नहीं रखता। हाँ ये अच्छी बात है, पर फिर भी विंग परेशान हो जाता है। अब विंग बोलता है, हो गॉड, इसका फ़ोन कितनी बार बोलेगा यार, चुप हो जा, जब वांगची आएगा तब देख लेगा ना तुझे। अब विंग फिर से वाइट बनी को मैसेज करने लगता है और फिर से वांगची का फ़ोन बजना शुरू हो जाता है। अब विंग थक हार के खड़ा हो जाता है और वांगची के फ़ोन के पास चला जाता है, उसका फ़ोन देखता है। उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं, इतने सारे मैसेज, ओ गॉड। अब जो है हमें सीधा शाम का सीन दिखाया जाता है। विंग आता है थक हार के अपने रूम में। जैसे ही वो रूम में आता है तब देखते हैं रूम में कोई भी नहीं है। वांगची तो रोज़ उसका इंतज़ार किया करता था ना, आज आज वांगची रूम में क्यों नहीं है? वो तो रोज़ रात का खाना साथ खाया करते हैं ना, कभी-कभी रूम में कभी-कभी बाहर जाकर, पर आज ऐसा क्यों नहीं है? वांगची रूम में क्यों नहीं है? आज ऐसा पहली बार हुआ है। विंग आराम से बैठ जाता है बेड पे और इंतज़ार करने लगता है वांगची का कि वो अब आएगा, अब आएगा, अब आएगा। दूसरी तरफ वांगची वो हुएसैंग के रूम में है, उसमें अभी भी हिम्मत नहीं है विंग का सामना करने की। उसे तो अभी भी समझ नहीं आ रहा कि वो कैसे विंग को बताएगा कि वो वाइट बनी है। नहीं, शायद वो नहीं बता सकता, क्योंकि ये सब बताने के बाद विंग उससे दूर हो जाएगा।
इसीलिए वांगजी विंग को नहीं बताना चाहता। आज लाइफ में पहली बार वो सेल्फिश होना चाहता है, सिर्फ खुद के बारे में सोचना चाहता है। पर क्या वो ऐसा कर पाएगा? नहीं, क्योंकि अगर विंग को ये सब बातें खुद से पता चली तो विंग पता नहीं क्या करेगा। अगर अगर विंग को पता चला कि मैं मैं पहले से ही जानता था कि बीबी विंग है, फिर विंग क्या करेगा? वो तो मुझे नहीं छोड़ेगा, वो तो वैसे भी गुस्से वाला है, मुझसे दोस्ती करना तो दूर की बात है, मुझसे बात तक नहीं करेगा, मेरी तरफ देखेगा भी नहीं। नहीं, मुझे विंग को बताना ही होगा। वो फिर से खुद को समझाने लगता है और ऐसे ही समझाते समझाते वो हुएसैंग के रूम से निकल पड़ता है और फिर अपने कदमों को अपने रूम की तरफ मोड़ लेता है। और फिर वो भी टाइम आ जाता है जब वो अपने रूम में पहुंच गया था। जैसे ही वांगची अपने रूम में आता है, विंग अचानक से खड़ा होकर वांगची को हक कर लेता है, जैसे कि वांगची बहुत सालों बाद आज विंग से मिला हो। विंग वांगची को खुद से दूर करता है, फिर बोलता है, तुम कहाँ थे? हाँ, मैं तुम्हारा कब से इंतज़ार कर रहा था, आज पहली बार ऐसा हुआ कि मैं रूम में आया और तुम रूम में नहीं थे। अब मुझे पता चला कि किसी का इंतज़ार करना कितना मुश्किल होता है। ऐसा बोलकर विंग हंसने लगा और फिर से एक बार हंसते हुए विंग को देखकर वांगची सब बातों को भूल जाता है और उसके फेस पे भी स्माइल आ जाती है, सॉफ्ट सी। जैसे ही विंग वांगची को इतनी प्यारी सी स्माइल करते हुए देखता है तो बोलता है अपने दिल पे हाथ रख के, ओ गॉड, हे भगवान, कहीं मुझे हार्ट अटैक ना आ जाए, तुम्हारी स्माइल कितनी प्यारी है। हो गॉड, यार प्लीज़ मुझे बताकर हंसा करो, नहीं तो पता चले कि मैं हार्ट अटैक से मर गया। इस बात पे वांगची हंसने लगता है। अब विंग वांगची का हाथ पकड़कर बेड पे बिठाता है और फिर बोलता है, क्या हुआ है तुम्हें, मुझे बताओ। हाँ वांगची बोलता, वो मैं वो वो मुझे मैं वो। विंग बोलता, क्या हुआ है तुम्हें, तुम बोल क्यों नहीं रहे हो? वो मैं वो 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 यही करते रहोगे क्या? अब मुझे बात बताओ क्या हुआ है, तुम रूम में क्यों नहीं थे, कहाँ गए हुए थे, क्या काम था तुम्हें? वांगची बोलते, इतने इतने सारे सवाल। विंग बोलता, हाँ इतने सारे सवाल, और अब तुम इनका जवाब दो, और हाँ अब इनमें एक और सवाल जुड़ चुका है, तुम हकला क्यों रहे हो? अब वांगची बोलना शुरू करता है, वो मैं मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। विंग बोलता, हाँ बताओ। वांगची बोलता, मैं हुएसैंग के रूम में था और वो मुझे आने नहीं दे रहा था, और मैं हकला इसलिए रहा था क्योंकि मुझे तुम्हें कुछ बताना है। ऐसे बोलकर वांगची अपना सर झुका लेता है। वांगची को ऐसा करता देख विंग गहरी सी सांस लेता है, फिर अपने दोनों हाथों को वांगची के फेस की तरफ ले जाता है, वांगची के फेस को पकड़ता है और ऊपर उठाता है, बोलता है मेरी तरफ देखो। वांगची विंग को देखने लगता है। विंग बोलता है, मुझे बताओ क्या बात है, तुम्हें मुझे क्या बताना है, जल्दी बताओ। वांगची अभी भी बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे बताए, पर फिर भी वांगची ने सोच लिया था कि आज वो विंग को सब कुछ बताकर ही रहेगा। अब फिर से वांगची विंग की आंखों में देखते हुए बोलता है, वो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं मैं तुम्हारा मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ, सच में सच में विंग, मैं तुम्हारा सच में फ्रेंड हूँ।
मैं विंग बोलता हाँ हाँ मुझे पता है तुम मेरे फ्रेंड हो, सिर्फ फ्रेंड नहीं हो, तुम मेरे रूममेट भी हो, मेरे क्लासमेट भी हो, और अगर हम साथ में बैठना शुरू कर दें तो हम बेंचमेट भी होंगे, <laughs> बुद्धू कहीं के। ऐसा बोलकर विंग वांगची का फेस छोड़ देता है और फिर वांगची के सर पे मारता है ज़ोर से, बोलता है तुम पागल हो गए हो, तुम मुझे अपना फ्रेंड बता रहे हो, ये भी कोई बताने की चीज़ है, मुझे तो पता ही है हम कितने टाइम से साथ रह रहे हैं ना। वांगची बोलता है नहीं विंग, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ। विंग बोलता है फिर से, वांगची तुम पागल हो गए हो क्या, तुम क्या बोले जा रहे हो, तुम मेरा पागल बना रहे हो क्या? ऐसे बोलते हुए विंग स्माइल करता है। वांगची बोलता है मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। विंग बोलता है हाँ वही तो मैं जानना चाहता हूँ, इसीलिए तो मैं यहाँ पर इतनी देर से बैठा हुआ हूँ सुनने के लिए कि तुम क्या बताना चाहते हो। तुम बताओगे तब तो मुझे पता चलेगा ना, कब बताओगे मुझे, पूरी रात निकल जाएगी ऐसे तो। वांगची फिर से अपनी आंखों को बंद कर लेता है कसकर, फिर से बोलता है विंग मुझे सच में तुम्हें कुछ ज़रूरी बात बतानी है। विंग बोलता है और वो क्या बात है? वही कि तुम मेरे फ्रेंड हो। वांगची बोलता है हाँ। विंग बोलता है तुम सच में पागल हो गए हो, तुम्हें पागल खाने जाना चाहिए। वांगची बोलता है विंग ये इतनी सी बात नहीं है, तुमने पूरी बात नहीं सुनी, बहुत बड़ी बात है ये, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, बहुत ज़रूरी है। विंग अपने हाथों को वांगची की गर्दन में ले जाता है, वांगची को ज़ोर ज़ोर से हिलाता है, बोलता है अपनी आंखें खोलो वांगची। वांगची अपनी आंखों को खोलता है। विंग बोलता है मेरी आंखों में देखो। वांगची विंग की आंखों में देखने लगता है। फिर विंग बोलता है अब मुझे बताओ क्या बात है। वांगची बोलता है विंग वो मैं कुछ बताना चाहता हूँ। विंग बोलता है हाँ और वो मैं सुनना चाहता हूँ, मेरे कान तरस गए हैं सुनने के लिए, तुम क्या बताना चाहते हो जल्दी बताओ। अब वांगची बोलता है विंग मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ और तुम, तुम मेरे फ्रेंड हो। अब वांगची आंखें बंद कर लेता है कसकर, फिर बोलता है हम एक दूसरे को जानते हैं बहुत पहले से। विंग बोलता है हाँ जानते हैं। वांगची बोलता है मैं तुम्हारा ऑनलाइन फ्रेंड हूँ और मैं, मैं वाइट बनी हूँ, तुम मेरे बीबी हो। वांगची अपनी आंखें खोलता है, विंग के हाथों को कस के पकड़ लेता है, फिर बोलता है विंग सच में इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी, मुझे नहीं पता था, ये सब कुछ मुझे नहीं पता था, सच में सच में मैं नहीं जानता था कि तुम बीबी हो, मेरे बीबी। मुझे तो कल रात में पता चला, कल रात जब तुम नशे में थे मैंने तुम्हें मैसेज किया था, मुझे तभी पता चला कि तुम, तुम बीबी हो, तुम मेरी बीबी हो, मुझे नहीं पता था विंग, सच में मुझे सच में सच में नहीं पता था। मैं, मैं सच बोल रहा हूँ विंग, तुम्हें यकीन है ना मुझ पे? तुम मुझसे गुस्सा तो नहीं हो ना? तुम मुझसे नाराज़ तो नहीं हो? मुझसे दोस्ती तो नहीं तोड़ोगे ना? हम एक दूसरे को जानते हैं, क्या तुम नाराज़ हो मुझसे? विंग कुछ तो बोलो। विंग को हिलाने लगता है ज़ोर ज़ोर से, फिर बोलते हैं विंग प्लीज़ मुझे बोलो ना कुछ, मेरी गलती नहीं है सच में, मेरी गलती नहीं है सच में, मुझे कल रात में पता चला था। सच में विंग, सच में तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? विंग बोलो ना, क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? क्या तुम अब मुझसे दोस्ती तोड़ दोगे? विंग बोलो ना, मुझे डर लग रहा है। विंग मेरी गलती सच में नहीं है, मुझे कल रात में पता चला था और मुझमें हिम्मत नहीं थी तुमसे बताने की, तुम्हारा सामना करने की, इसीलिए आज मैं तुमसे नहीं मिला और इसीलिए मैं रूम से बाहर था, वैसांग के पास था और मैं, मैं डर रहा था कि तुम्हें कैसे बताऊंगा, अगर तुम्हें पता चला तो मैं क्या करूँगा। विंग सच में इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, मुझे सच में, सच में कसम से मुझे कल रात में पता चला था। मैं सच में तुम्हें बताना चाहता था पर कैसे बताता मैं तुम्हें, मेरी सच में कोई गलती नहीं है। वांगची ये सब कुछ बोले ही जा रहा था। विंग वांगची को देख रहा था। अचानक से विंग ने वांगची को किस करना शुरू कर दिया। ये सब क्या हुआ ना तो विंग को पता चला ना वांगची को। विंग वांगची को बहुत बुरी तरह से किस कर रहा था, जैसे कि अभी उसे खा जाएगा। वांगची उसे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि विंग एकदम से क्या कर रहा है, क्या वो मुझसे नाराज़ है, क्या वो मुझे पनिशमेंट दे रहा है। वांगची ने अपनी आंखें बंद कर ली थी। विंग वांगची के लिप्स पे बाइट करता है ज़ोर से, फिर उसे दूर हो जाता है, फिर बोलता है बुद्धू मेरे वाइट बनी, मुझे पहले से पता था। वांगची बोलता है क्या? विंग बोलता है हाँ मुझे आज सुबह ही पता चला ये सब कुछ। वांगची बोलता है कब, कैस, कैसे पता चला तुम्हें? क्या मैंने तुम्हें बताया था? क्या तुम्हें किसी और ने बता दिया? क्या तुम्हें हुएसैंग ने बताया है? सिर्फ उसी को पता है मेरे अलावा। तो तुम, तुम्हें कैसे पता चला? और क्या तुम मुझसे नाराज़ नहीं हो? और, और क्या तुम मुझसे दोस्ती तोड़ना चाहते हो? और, और ये किस, ये किस, ये, ये किस तुमने मुझे क्यों की? क्या तुम, तुम मुझसे सच में दोस्ती तोड़ने वाले हो? विंग कुछ तो बोलो। विंग बोलता है वांगची को, वांगची मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम पागल हो गए हो सच में, तुम्हें अपना इलाज करवाना चाहिए। वांगची बोलता है क्या सच में? विंग बोलता है हाँ पागल। ऐसा बोलकर विंग वांगची के सर पे मारता है और फिर बोलता है मेरी बात सुनो, आज सुबह जब तुम शावर ले रहे थे मैं बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, तब मैंने अपने फ्रेंड वाइट बनी को मैसेज किया था और फिर तुम्हारा फ़ोन बजा। ऐसा बहुत बार हुआ, पहले तो मैं नहीं समझा, पर जब मैंने तुम्हें लगातार मैसेज करना स्टार्ट किया, मेरा मतलब है वाइट बनी को, पर उस टाइम तुम्हारा फ़ोन बजा। मैं बहुत परेशान हो गया था कि तुमने फ़ोन साइलेंट पे क्यों नहीं लगाया है। मैं तुम्हारा फ़ोन चेक करने गया तब मुझे पता चला कि तुम्हारे फ़ोन पे बीबी के मैसेज आए हुए हैं, मेरा मतलब है ब्लैक बनी के। और तब मुझे पता चला कि ब्लैक बनी तो मैं ही हूँ और तुम्हारे फ़ोन पे लॉक भी नहीं लगा हुआ था। तो जिसके मैसेज आए हुए हैं ये ब्लैक बनी है कौन, ये पता लगाने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा।
मेरा मतलब है मुझे पता चल गया कि ब्लैक बनी मैं ही हूँ और वाइट बनी तुम हो। मैंने तुम्हारी आईडी भी चेक की, तुम सिर्फ मुझसे ही बात करते हो। हाँ वांगची ये सुनकर नज़रें झुका लेता है। विंग बोलता है हम्म और हाँ मुझे नहीं पता था कि ये बात तुम्हें पता है या नहीं, इसीलिए मैं तुम्हारे मज़े लेने लगा। अभी मुझे शक तो हुआ था कि हाँ ज़रूर तुम यही बताना चाहते हो, पर जैसे जैसे तुम हकला रहे थे, तुम कैसे डर रहे थे, मुझे बहुत मज़ा आने लगा, इसीलिए मैं तुम्हारे और ज़्यादा मज़े लेने लगा। पर तुम तो सच्ची की डरपोक हो यार। <laughs> और हाँ एक और बात, मैं तुमसे दोस्ती तोड़ दूंगा, तुम्हें ऐसे ही लगा था ना? वांगची बोलता हाँ तो क्या तुम मुझसे सच में दोस्ती तोड़ दोगे? विंग बोलता हाँ मैं तुमसे दोस्ती तोड़ रहा हूँ। वांगची बोलता पर विंग तुम तो जानते हो ना, मुझे कल रात में ही पता चला, सच में मुझे नहीं पता था कि ये तुम हो बेबी, मैं नहीं जानता था सच में, मेरी गलती नहीं है ना इसमें, तुम क्यों मुझसे दोस्ती तोड़ रहे हो, इसमें मेरी गलती नहीं थी, तुम क्यों नहीं समझ रहे हो? वांगची ये सब बोल ही रहा था कि फिर से विंग ने वांगची को किस करना शुरू कर दिया और फिर एक सेकंड के लिए वांगची से दूर हुआ और उसे धक्का देकर लेटा दिया और फिर उसके ऊपर चला गया। फिर से वांगची को किस करना शुरू कर दिया उसने। वांगची तो एकदम से शौक में चला गया था कि ये सब क्या हो रहा है। विंग ने वांगची को लेटा दिया था और उसे अभी भी किस कर रहा था, उसके लिप्स को पूरी तरह से सक कर रहा था। अब विंग वांगची से थोड़ा सा दूर होता है और फिर उसके चीक्स पे किस करता है। फिर बोलता है वांगची मुझे माफ़ करना, आज सुबह जब मैंने तुम्हारा फ़ोन चेक किया तो मुझे कुछ कुछ तस्वीरें मिली जो कि मेरी थी, इसी रूम की, तुमने मुझसे छुपा कर ली हुई थी, मतलब तुम मेरी तस्वीरें लिया करते थे मुझसे छुप कर। ये सब देखकर एकदम से मैं भी शौक में चला गया था, मुझे नहीं पता था कि ये सब क्या है। फिर मैंने तुम्हारा पूरा फ़ोन चेक किया और फिर मुझे पता चला कि तुम मुझे पसंद करते हो और ये बात तुमने अपने भाई को बताई हुई है। और जैसे ही मुझे ये पता चला कि तुम मुझे पसंद करते हो तब मुझसे रहा नहीं गया और मैं जल्दी आके आज और तुम्हारा इंतज़ार करने लगा। तुम रूम में नहीं थे ना, मैं तुम्हारा बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था, मैं बहुत ज़्यादा खुश था। एक तो मुझे ये पता चल गया कि मेरे वाइट बनी तुम हो, दूसरा मुझे ये पता चल गया कि तुम मुझे पसंद करते हो, तो मुझसे रहा ही नहीं गया और मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था और जैसे ही तुम आए तब मैंने तुम्हें गले से लगा लिया। और ऐसा बोलकर विंग फिर से वांगची को किस करना शुरू कर देता है। अब वांगची विंग को पलटा देता है और उसके ऊपर चला जाता है। फिर विंग को बोलता है <laughs> मैं तो डर गया था, मुझे लगा तुम मुझसे दोस्ती तोड़ दोगे। वांगची ऐसा बोल करके रोने लगता है। विंग बोलता है हे डरपोक कहीं के, तुम रो क्यों रहे हो? वांगची बोलता है मैं डरपोक नहीं हूँ, मैं सच में डर गया था कि तुम मुझसे दूर हो जाओगे। ऐसा बोलकर वांगची सच में रोने लगता है बच्चों की तरह।
वांगची विंग के ऊपर था, जिस वजह से विंग को बहुत हंसी आ रही थी वांगची पर, क्योंकि वांगची के आंसू विंग के फेस पे गिर रहे थे। अब विंग वांगची को धक्का देता है और उसे लेटाकर उसके ऊपर चला जाता है, उसके आंसू पोंछता है और फिर बोलता है, वांगची तुम रो रहे हो, मेरा फेस देखो बिना रोए गीला हो गया है, पता है क्यों? वांगची बोलता है, हम्म, मुझे पता है ये मेरे आंसू हैं। ऐसे बोलकर वांगची हंसने लगता है। वांगची कभी हंस रहा था कभी रो रहा था, विंग को तो समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। विंग वांगची के फेस को साफ करता है अच्छे से फिर बोलता है, मैं तुमसे सच में बहुत प्यार करता हूँ वांगची, बहुत टाइम से, मुझे भी नहीं पता कब से, पर तुम्हारे पास आने से मेरी धड़कनें तेज़ हो जाती हैं, तुम्हें बार बार देखने का मन करता है, और जब तुम मुझे छुप छुप कर देखते थे मेरा भी मन करता था कि मैं तुम्हें छुप छुप कर देखूं, पर पता नहीं क्यों जब मैं तुम्हें देखने की कोशिश करता था तब तुम उस टाइम मेरी तरफ देख ही रहे होते थे। मुझे नहीं पता था कि तुम मुझे पसंद करते हो, नहीं तो हम कब से साथ में होते, एक दूसरे को डेट कर रहे होते। ये सुनकर वांगची बोलते हैं, क्या क्या अब हम हम डेट करेंगे? विंग, क्या क्या ये सच है? क्या हम सच में डेट करेंगे? ऐसा बोलकर वांगची हंसने लगता है। विंग वांगची के ऊपर से उठ जाता है, आराम से बैठ जाता है साइड पे, फिर बोलता है, नहीं हम डेट नहीं करेंगे। वांगची अचानक से हंसते हंसते रुक जाता है, खड़ा होता है, विंग के सामने आता है, फिर बोलते हैं, क्या बोल रहे हो तुम? तुम क्या क्या अब तुम मुझसे प्यार नहीं करते विंग? विंग बोलता है, मैं तो करता हूँ, पर तुमने तो मुझे कहा ही नहीं कि तुम करते हो या नहीं, और डेट करने के लिए तो दोनों की सहमति होना ज़रूरी है, तो जब तक तुम मुझे नहीं बताओगे कि तुम मुझसे प्यार करते हो या नहीं तब तक हम डेट कैसे कर सकते हैं? ये सुनकर वांगची घुटनों पर बैठ जाता है, फिर विंग को बोलता है, विंग मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, बहुत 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 प्यार करता हूँ। जब उस दिन मैंने तुम्हें पहली बार देखा था, जब तुमने मुझे बचाया था, तुम बाहर खड़े हुए थे, उस टाइम से ही मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। और जब तुमने मेरे लिए उन लड़कों से लड़ाई करना शुरू कर दिया था, वेंचा और वेंजुलियो से, तब मुझे बहुत अच्छा लगा था, पर मैं नहीं चाहता था कि मेरी वजह से तुम मुसीबत में पड़ जाओ, इसीलिए मैंने उनसे लड़ने से मना किया। विंग, मैं मैं तुम्हें पहली नज़र से ही प्यार करने लगा था, तुम्हें देखना चाहता था हर टाइम अपनी आंखों के सामने, तुम्हें छुप छुप कर देखा करता था, तुम्हें देखने का मन किया करता था, तुम्हें देखकर दिल खुश हो जाता था, पता नहीं क्यों बहुत अच्छा लगता था। और अगले दिन जब तुम रूम में नहीं थे, सुबह सुबह रनिंग के लिए गए हुए थे, मुझे नहीं पता था कि तुम कहाँ हो, पर उस दिन भी मैं सुबह तुम्हें देखना चाहता था, मैं चाहता था कि मैं तुम्हें देखूं और मेरा दिन अच्छा चला जाए। तुम मेरे लिए मेरा गुड लक हो ना। मैं मैं सच में तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। शुरुआत में तो मुझे नहीं पता था कि ये सब क्या है, पर जब धीरे धीरे मैं तुम्हें जानने लगा, मेरा दिल हर टाइम तुम्हें अपने पास चाहता था। उस टाइम मुझे नहीं पता था कि वो क्या हो रहा था, पर बाद में मुझे पता चला कि मैं तो तुम्हारे प्यार में गिरता जा रहा हूँ। तुम्हें देखकर मेरे दिल की धड़कनें बढ़ने लगती थी, मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगता था। और इस बारे में जब मैंने अपने भाई से पूछा तब उन्होंने बताया कि ये प्यार है। जब मुझे पता चला कि ये प्यार है, मैं बहुत खुश भी था और बहुत दुखी भी था, क्योंकि तुम मेरे फ्रेंड थे और मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था किसी भी हालत में। मैं तुम्हारे साथ हर टाइम तुम्हारा फ्रेंड बनकर रह सकता था, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा। मुझे नहीं पता था कि तुम भी मुझे पसंद करते हो के, और अगर मुझे पता होता तो मैं भी कब का तुम्हें बता देता ना। और आज मैं बहुत खुश हूँ, आज फाइनली मैंने तुम्हें अपने दिल की बात बता दी और मुझे पता चल गया कि तुम भी मुझे पसंद करते हो। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ विंग, और हर टाइम तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। मैं अपनी पूरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ खुशी खुशी बिताना चाहता हूँ विंग, क्या तुम मुझे डेट करोगे? विंग वांगजी को गले से लगा लेता है, फिर बोलता है हम्म अब तुम ऊपर आ जाओ। विंग वांगजी को ऊपर खींच लेता है और फिर विंग वांगजी को किस करना शुरू कर देता है। ये दोनों ऐसे ही बुरी तरह से एक दूसरे को किस कर रहे थे। विंग कभी वांगजी के ईयर्स पे बाइट कर रहा था, कभी उसके नोज़ पे और कभी उसके चिक्स पे। किस नहीं कर रहा था, बाइट कर रहा था। इस टाइम विंग वांगजी के ऊपर था, इसीलिए विंग अपनी मर्जी चला रहा था, पर ऐसा ज़्यादा देर तक नहीं होने वाला था। अब वांगजी विंग को पलटा देता है और विंग के ऊपर चला जाता है और फिर वांगजी विंग को किस करने लगता है बहुत बुरी तरह से। वांगजी विंग को किस कर रहा था, उसके लिप्स पे, उसके नोज़ पे, उसके आईज़ पे, उसके फोरहेड पे और फिर धीरे धीरे उसकी नेक पे। वांगजी ने विंग को किस करना शुरू ही किया था कि विंग तो मॉर्निंग करने लगा था। विंग वांगजी को गर्दन से पकड़कर ऊपर खींचता है और फिर उसके साथ एक हॉट सी पैशनेट सी किस शेयर करता है। ये दोनों ऐसे ही एक दूसरे के लिप्स को सक कर रहे थे। वांगजी ने विंग के शर्ट के दो बटन खोल दिए थे। वांगजी किस करते करते विंग की फिर से नेक पे चला गया था और उसकी चेस्ट पे आ ही रहा था कि तभी दरवाज़ा खुलता है और फिर विंग और वांगजी की नज़र वहाँ जाती है। विंग को याद आता है कि हाँ, विंग वांगजी के आने की खुशी में इतना पागल हो गया था कि इसने तो डोर लॉक ही नहीं किया। और अभी विंग को पछतावा हो रहा है, उसे खुद ही पे गुस्सा आ रहा है बहुत ज़्यादा। यार तू पागल हो गया था क्या? हर टाइम तो तू लॉक लगा के रखता है रूम का, और आज देख तूने दरवाज़ा बंद तक नहीं किया था। तू देख तेरी गलती आज सब कुछ। और अब उसकी नजर जाती दरवाजे पे फिर से, बाहर वार्डन खड़ी हुई है। ओ गॉड मिसेस मो, अब मैं क्या करूं? विंग खड़ा होता है फिर बोलता है ओह मिसेस मो आप, आप यहाँ पर कैसे? मिसेस मो बोलती है विंग को, विंग तुम मुझे फिर से मिसेस मो बोल रहे हो और ये सब तुम क्या कर रहे थे? मैं तुम्हारी मोम हूँ, मुझे बताओ क्या चल रहा था यहाँ पर? विंग बोलता ओह गॉड मॉम <laughs> मैं तो, मैं तो कुछ नहीं कर रहा था, वो इसे इसे मिलिए, ये मेरा फ्रेंड है वांगजी, मेरा रूममेट। मो बोलती हैं, अरे वींग, मैं जानती हूँ, मैंने ही तुम दोनों को रूममेट बनाया है, मैं जानना चाहती हूँ अभी तुम दोनों क्या कर रहे थे। वींग बोलता, वो मैं <laughs> बताना ज़रूरी है क्या मोम? मो बोलते हैं, हम्म, तुमने मुझे मोम बोला इसीलिए मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। ये लो फ़ोन, तुम अपना फ़ोन नहीं उठा रहे हो कब से, तुम्हारी मोम का कॉल आया है, उठाओ जल्दी। वांगजी तो ये सब देखकर परेशान था, ऊपर से शौक था, ऊपर से कंफ्यूज था। क्या उसकी मोम है मो, और वो बोल रही है कि तुम्हारी मोम का कॉल आया हुआ है, यार ये क्या चल रहा है। विंग अपनी मोम से बात करता है, फिर बोलता है मोम आप मेरे फ़ोन पे कॉल कर लीजिए, वो मेरा फ़ोन थोड़ा साइलेंट पे था इसलिए मुझे पता नहीं चला। उसकी मोम बोलती है ठीक है विंग, कोई बात नहीं, हम कल बात कर लेंगे, मैं तो बस परेशान हो गई थी ये सोचकर कि तुम कॉल क्यों नहीं उठा रहे हो, कोई बात नहीं। अब विंग फ़ोन दे देता है मो को, और जो मो है वो बोलती है विंग को, विंग देखो तुम जो भी कर रहे हो मत करो, ये हॉस्टल है और सबसे बड़ी बात ये रूम साउंड प्रूफ नहीं है, तुम जो भी करोगे तुम्हारी आवाज़ बाहर तक आएगी, इसीलिए घर जाके करना या फिर कहीं पर रूम बुक कर लो, यहाँ पर मत करो, ठीक है, नहीं तो सब बच्चे तुम्हें अजीब नज़रों से देखेंगे। ऐसा बोल कर मो चली जाती हैं। और ये सब सुनकर और देखकर विंग का तो मुंह फटा का फटा रह गया था। विंग आराम से अपने बेड पे जाकर लेट जाता है। वांगजी को बोलता है गुड नाइट। वांगजी बोलता है हम्म, मुझे लगता है हमें सच में सो ही जाना चाहिए। वांगची और विंग ना तो कुछ बोलने के लायक थे और ना ही एक दूसरे का सामना करने के। अब वो दोनों ही सो जाते हैं। ऐसे ही अगले दिन होता है। सुबह सुबह विंग रनिंग के लिए जाता है, फिर आकर वांगची के साथ बैठ कर ब्रेकफास्ट करता है और फिर एक दूसरे को किस करते हैं और क्लास में चले जाते हैं। अब थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है। आज उनका एक लेक्चर फ्री था, इसीलिए विंग बाहर बैठा हुआ था। सोच रहा था कि कल क्या क्या हुआ, कल के बाद से विंग की ज़िंदगी कितनी बदल गई है। तभी विंग को किसी का धक्का लगता है। वो वेंचाओ और वेंजुलियो ही थे। वेंचाओ और वेंजुलियो ने विंग को धक्का दिया बहुत ज़ोर से और वांगची ने उसे बचा लिया। ये सब कुछ पिछली बार वांगची के साथ हुआ था और आज विंग के साथ हुआ है। और पिछली बार विंग ने वांगची को बचाया था, आज वांगची ने विंग को बचाया है। अब वेंचाओ और वेंजुलियो वांगची और विंग को ऐसे देखकर हंसने लगते हैं ज़ोर ज़ोर से उन, और उनका मजाक उड़ाने लगते हैं। विंग बोलता है क्या हुआ, तुम सबकी पनिशमेंट ख़त्म हो गई क्या, और चाहिए क्या? ये सुनकर पहले तो उन दोनों के मुंह बंद हो जाते हैं, पर फिर वो दोनों ही विंग को मारना शुरू कर देते हैं। वो दोनों मारने ही वाले थे कि वांगची बीच में आ जाता है और फिर वांगची उनसे फ़ाइट करने लगता है। अब इन चारों की फ़ाइट हो गई थी आपस में। विंग जो कि वांगची को डरपोक बोल रहा था, आज उसका शक भी दूर हो गया था। वांगची डरपोक नहीं है, वो सच में उस दिन चाहता था कि विंग उनसे ना लड़े। अब वांगची को विंग कभी डरपोक तो नहीं बोलेगा।
ये चारों आपस में लड़ने में इतना बिजी थे कि उन्होंने ये तक नहीं देखा कि वहाँ पर मिस्टर मो खड़े हुए हैं। अब जैसे उनका ध्यान जाता है तो वीइंग और वांगची एकदम अचानक से आराम से खड़े हो जाते हैं। अब मिस्टर मो वीइंग को आकर गले से लगा लेते हैं और फिर बोलते हैं, तुम्हें किसी चीज़ की परेशानी तो नहीं हुई? मेरी वजह से, मेरी वजह से इन, इन दोनों को, इन दोनों को तुम्हें परेशान करने का मौका मिल गया। अगर मैं इन्हें हार्ड पनिशमेंट देता उस दिन तो ये दोबारा ऐसी गलती नहीं करते। वीइंग, मेरे बच्चे मुझे माफ़ कर दो, मैं इन दोनों को छोड़ूंगा नहीं। वीइंग समझाता है, डैड ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस ये मुझे धक्का दे रहे थे और कुछ ज़्यादा ही उल्टा बोल रहे थे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ है, आप खुद को दोष मत दीजिए। अब मिस्टर मो वेंचा और वेंजुलियो को बोलते हैं, अब तुम्हें पूरे एक साल के लिए पूरी यूनिवर्सिटी की सफाई करनी है और अभी जाकर तुम दोनों को ग्राउंड के दस चक्कर लगाने हैं। इससे अलग तुम दोनों को रोज़ की रोज़ एक घंटे के लिए धूप में खड़ा होना पड़ेगा और इन सब बातों से अलग मैं तुम दोनों को एडवांस में पनिशमेंट दे रहा हूँ। अगर तुम दोनों ने फिर से किसी भी बच्चे के साथ कोई भी शैतानी की तो तुम्हें एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। ये सुनकर तो उन दोनों बच्चों के मुंह उतर गए थे। अब उन्हें जाना था ग्राउंड के चक्कर लगाने दस दस। अब चलिए हमारे स्टोरी के विलन तो ख़त्म हो गए हैं, अब देखते हैं कोई विलन आता है या नहीं। थोड़ी सी स्टोरी रहती है, है ना। अब हमें क्लास का सीन दिखाया जाता है। वीइंग और वांगजी एक दूसरे के साथ बैठे हुए हैं। वांगजी वीइंग से पूछता है, वीइंग तुम मिस्टर मो को डैड क्यों बोलते हो? वीइंग बताता है, अ, क्योंकि उनका एक लड़का था मोशवानियू, जो कि मेरे साथ ही पढ़ता था, मेरा क्लासमेट था और हम दोनों एक जैसे थे बिल्कुल। हम दोनों की शक्ल भी मिलती जुलती थी, बस उसकी हाइट थोड़ी सी छोटी थी। हम दोनों बेस्ट फ्रेंड थे और हम दोनों जैसा कि काफ़ी मिलते जुलते थे तो उसके डैड हमेशा से मुझे बोला करते थे कि मैं भी उन्हें डैड ही बोलूँ, क्योंकि वो हम दोनों को भाई भाई ही समझते थे, हम दोनों में फ़र्क नहीं करते थे बिल्कुल भी। पर जब से मोशवानियों की डेथ हुई है, वो हमें छोड़कर चले गए हैं, तब से उनके मोम डैड को बहुत याद आती है मोशवानियों की। और क्योंकि वो मुझे और मोशवानियों को अपना बेटा समझते थे, तो जब से मोशवानियों गया है तब से उन दोनों को यही लगता है कि अभी भी उनका एक बेटा ज़िंदा है, जो कि मैं हूँ। पर मैं उनका रियल बेटा नहीं हूँ, पर फिर भी वो मुझे समझते हैं और इसीलिए मुझे मोम डैड बोलने की ज़िद किया करते हैं दोनों। मिसेस मो वो हैं जो हमारी वार्डन है। वांगजी बोलता है हाँ मुझे याद है, तुम उसे मोम बोल रहे थे। विंग बोलता है हम्म। वांगजी बोलता है हम्म अब मुझे समझ आ गया सब कुछ। विंग बोलता है हाँ अब मैंने तुम्हें समझा दिया है। ऐसे ही अब इन दोनों की लाइफ बीत रही थी, ये दोनों बहुत खुश थे और विंग अपने बॉक्सिंग कंपटीशन में भी जीत गया था और विंग को जीतता देख वांगजी भी बहुत खुश हुआ था। इनके दिन ऐसे ही बीत रहे थे। ये दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे थे। कभी मूवी देखने जाते थे, कभी कहीं घूमने जाते थे, एक साथ खाना खाया करते थे और एक दूसरे को हग करके सो जाया करते थे। वार्डन भी इन्हें कुछ नहीं कहती थी क्योंकि वार्डन विंग की मोम जो थी। अब ऐसे ही एक महीने बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांगची के ब्रदर लैन शिचैन की मैरिज थी मियान मियान के साथ। शादी में ऐसे ही हंसते खेलते एक महीना बीत जाता है। एक महीना हो गया था। अब वांगची के ब्रदर की अब ऐसे ही इन दोनों को हंसते खेलते एक महीना हो जाता है। एक महीना हो गया था इन दोनों को डेट करते हुए। और पिछले कुछ दिनों से वीइंग और वांगची ने सोच रखा है कि वो लैन शिचैन म्यान म्यान की शादी के बाद। और आज जो है लैन शिचैन की शादी है म्यान म्यान के साथ। वीइंग और वांगची ने बहुत दिनों से सोच रखा है कि वो लैन शिचैन और म्यान म्यान की शादी के बाद अपनी शादी की बात करेंगे, बता देंगे अपनी अपनी फैमिली को कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं। इन दोनों ने सोच रखा है और वांगची ने तो बता भी दिया है और उसके अंकल वो मान चुके हैं। <laughs> मानते क्यों नहीं, उनका तो प्लान था। और वीइंग वो भी अपनी मोम को बताना चाहता है लैन शिचैन और म्यान म्यान की शादी के तुरंत बाद। शादी हो जाती है, वीइंग अपनी मोम को बताने के लिए जाता है। अभी इस टाइम सबके सब थके हुए हैं क्योंकि शादी से लौटे हैं ना, अभी अपने घर पे हैं, सबके सब अपने रूम में हैं और काफ़ी थके हुए हैं। विंग जा रहा है अपनी मोम को बताने के लिए कि वो वांगची से प्यार करता है, उसे शादी करना चाहता है। विंग रूम के बाहर खड़ा हुआ है, तभी उसे आवाज़ आती है उसकी मोम की। उसकी मोम चिल्ला रही हैं उसके डैड पे, जियांग फेंगमियान पे यूँ चिल्ला रही हैं, बोल रही है, फेंगमिया ये तुम क्या बोल रहे हो? विंग मेरा भी बच्चा है और मैं उससे उतना ही प्यार करती हूँ जितना कि एक माँ अपने बेटे से करती है। मैंने उसके बारे में कुछ अच्छा ही सोचा होगा, तुम ये सब क्या बोल रहे हो? फेंगमियान की आवाज़ आती है, यू पर तुम जानती हो ना, उस वांगची उस वांगची के अंकल ने, चिरैन ने विंग पर इल्ज़ाम लगाया था कि उसने वांगची के माता पिता की जान ली है, उसकी वजह से उसके माता पिता की जान गई है। तुम तो जानती हो ना, उसने विंग पर इल्ज़ाम लगाया था। तुम कैसे ये भूल सकती हो और फिर कैसे तुम विंग के बारे में सोच सकती हो उस लड़के के साथ, वो भी मैं तो सोच भी नहीं सकता। यू अगर तुम विंग से थोड़ा सा भी प्यार करती हो तो प्लीज़ ये सब मत करो। विंग जैसे ये सब कुछ सुनता है कि विंग की वजह से वांगची के पेरेंट्स की जान गई है, तो ये बात उसके दिमाग में बैठ जाती है। वो वहाँ से भागने लगता है रोड पे बहुत बुरी तरह से। विंग का फ़ोन उसकी जेब में था, बजे जा रहा था, वांगची का कॉल आ रहा था, विंग नहीं उठा रहा था। विंग पागल हो गया था, परेशान हो गया था ये सुनकर कि विंग की वजह से वांगची के पेरेंट्स की जान गई है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। विंग वांगची से प्यार करता है और अभी अभी ये सब क्या हो गया? विंग तो उससे शादी करना चाहता था ना, पर उसके साथ ये सब कुछ क्यों गलत हो रहा है? विंग परेशान हो गया था, बहुत बुरी तरह से रो रहा था। ऐसे ही पूरी रात उसे रोड पे निकल जाती है। अब अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है। विंग अपने घर लौटता है, उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, किसी का उस पर ध्यान नहीं गया। वो सीधा अपने रूम में चला जाता है। दो तीन दिन ऐसे निकल जाते हैं, विंग अच्छे से खाना नहीं खाता। सबके सब विंग को लेकर परेशान थे, जानना चाहते थे कि आखिर हुआ क्या है, पर जब तक विंग नहीं बताएगा तब तक किसी को कुछ पता नहीं चलेगा और विंग इतनी आसानी से कुछ बताने वाला नहीं है। यू को लगता है कि शायद विंग का वांगची के साथ कुछ झगड़ा हुआ होगा या फिर वो उसे याद कर रहा होगा, इसीलिए वो उदास होगा, इसीलिए यू ने भी नहीं पूछा। विंग कुछ दिनों बाद हॉस्टल वापस चला जाता है, वांगची भी आ जाता है।
विंग और वांगची एक दूसरे के गले लगे हुए थे। विंग बहुत बुरी तरह से रो रहा था। वांगची को तो सब समझ ही नहीं आ रहा था कि विंग रो क्यों रहा है। विंग रोते हुए मन मन में यही बोल रहा था कि मेरी वजह से वांगची के पेरेंट्स उससे दूर हो गए, उसे छोड़कर चले गए। मेरी वजह से वांगची अपने पेरेंट्स को याद करता है। अगर मैं नहीं होता तो उसके पेरेंट्स आज ज़िंदा होते, उसके साथ होते, उसे प्यार कर रहे होते। वांगची इतना दुखी नहीं होता, अपने पेरेंट्स को ऐसे याद नहीं कर रहा होता, सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। मुझे मुझे खुश रहने का कोई हक नहीं है। विंग ये सब कुछ सोच रहा था और वांगची को गले लगाकर रोए जा रहा था। वांगची को ये लग रहा था कि विंग इसलिए रो रहा है क्योंकि शायद उसकी फैमिली इनकी शादी के लिए नहीं मानी, इसीलिए वांगची विंग की पीठ को सहलाता है, उसके आंसू पोंछता है, फिर बोलता है विंग कोई बात नहीं, अगर तुम्हारी फैमिली नहीं मानी तो मैं उन्हें जाकर मनाऊंगा, है ना, मैं उनसे बात करूंगा, तुम तुम मत रो। विंग इस पर स्माइल करता है, फिर वांगची को किस करता है। विंग वांगची के लिप्स को बहुत बुरी तरह से सक कर रहा था, उन्हें अपने दांतों में चबा रहा था, बहुत बुरी तरह से वांगची को किस कर रहा था। वांगची को ये दिखा रहा था कि देखो मैं तुम्हारे लिए कितना पागल हूँ। विंग और वांगची ऐसे ही कुछ देर तक हॉट पैशनेट सी किस शेयर करते हैं। उसके बाद वांगची विंग को बोलता है कि चलो क्लासेस के लिए चलते हैं, देर हो रही है। विंग बोलता है हम्म तुम चलो मैं आ रहा हूँ। वांगची को लगता है शायद विंग अकेला रहना चाहता है कुछ देर के लिए, इसीलिए वो ऐसा बोल रहा है। वांगची बोलता है हम्म ठीक है मैं जा रहा हूँ, तुम जल्दी आ जाना, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। विंग बोलता है हम्म। वांगची फिर से विंग के लिप्स पे एक सॉफ्ट सी किस करता है और फिर चला जाता है। विंग वांगची को ऐसे देख रहा था जाते हुए जैसे कि वो उसे आखिरी बार देख रहा हो, और शायद हाँ आखिरी बार ही देख रहा था। अब विंग अपने कुछ कपड़े लेता है और भाग जाता है। दो दिन बाद का सीन दिखाया जाता है। सबके सब बहुत बुरी तरह से विंग को ढूंढ रहे हैं। वांगची की हालत बहुत बुरी हो गई है। इन दो दिनों में वांगची ने विंग को बहुत बार कॉल किया है, पर उसका कॉल ही नहीं लगा। अब जियांग हाउस का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर वांगची आया हुआ है अपनी पूरी फैमिली के साथ, लैन शिचैन, लैन चिरैन और म्यान म्यान, इन सबको लेकर। वो पूछने आया है विंग के बारे में कि आखिर हुआ क्या है। विंग की पूरी फैमिली भी बहुत परेशान है, वो सभी विंग को ढूंढ ढूंढ कर परेशान हो गए हैं। अब वांगची सबके साथ बैठा हुआ है। वहाँ पर विंग की भी पूरी की पूरी फैमिली है। You Fengmian, Yanli, Jin Jishuan, Shu Yang और जियांग चैंग, ये सब साथ में बैठे हुए हैं। और अभी वांगची भी अपनी पूरी फैमिली के साथ आ चुका है। अब वांगची बोलता है यू को, विंग आपसे बात करना चाहता था शादी की। उसने बोला था जैसे ही शिचैनका की शादी होगी और वो घर जाएंगे तब वो तुरंत घर जाने के बाद आपसे बात करेगा कि वो मुझसे प्यार करता है और मुझसे शादी करना चाहता है, और आपने शादी से मना कर दिया था, है ना? ये बोलते नहीं ऐसे तो कुछ भी नहीं हुआ। एक मिनट, क्या शिचैन की शादी के बाद विंग मुझसे शादी की बात करने वाला था अपनी?
एक मिनट, उस टाइम तो हमारी लड़ाई हो रही थी। फेंग मियान, उस टाइम तुमने बोला था कि विंग की वजह से वांगची के पेरेंट्स की जान गई है। कहीं विंग ने ये बात सुन तो नहीं ली, क्योंकि उस दिन से ही विंग बहुत परेशान रहता था, खाना भी नहीं खाता था ठीक से। इसका मतलब सच में विंग ने हमारी बात सुन ली है। जैसे ही वांगची सुनता है उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। अब पीछे से चिरैन बोलता है, हाँ इस इन सब चीज़ों में मेरी गलती है, मैंने ही उस छोटे से बच्चे पर इल्ज़ाम लगाया था कि उसकी वजह से वांगची के पेरेंट्स की जान गई है। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, मेरी वजह से उस छोटे से बच्चे को इतना सफ़र करना पड़ा है, उसकी याददाश्त भी चली गई मेरी वजह से, सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। काश मैं ऐसा नहीं करता, काश मैं नहीं करता। वांगची बोलता है, ये सब क्या हो रहा है, विंग ऐसा नहीं कर सकता, आप सब झूठ बोल रहे हैं ना, क्या हुआ है, प्लीज़ मुझे बताइए। अब सबके सब एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं, फिर हाँ में सब अपनी गर्दन को हिलाते हैं कि हाँ अब वांगची को बता ही देना चाहिए। अब फ्लैशबैक दिखाया जाता है, वी फैमिली, लान फैमिली और जियांग फैमिली ये अच्छे फ्रेंड्स हुआ करते थे और इन तीनों फैमिलियों को घूमना काफ़ी ज़्यादा पसंद था पहाड़ी इलाकों में, और पहाड़ी इलाकों में बच्चों को नहीं ले जाया जाता था। पर एक बार इन्हें सुनने में आया था कि एक मूर्ति है जो कि सबकी विश पूरी करती है, इस वजह से ये वहाँ पर जाना चाहते थे कि तीनों की तीनों फैमिली, पर अपने बच्चों को नहीं ले जाना चाहते थे। पर बच्चों ने इतनी ज़िद की कि इन्हें ले जाना ही पड़ा। पर बच्चों को संभालने के लिए ये अपने साथ लान चिरान को भी लेके जाते हैं। सबके बच्चे साथ गए हुए थे, यान ली, जियांग चैंग, वी वुशियान और साथ में लान वांगची और लान चिचन, ये सब साथ में गए हुए थे। लान चिरान ने गाड़ी के पास में ही छोटा सा टेंट लगा रखा था और इन सब बच्चों को वहीं पे बिठा रखा था और वो सब बाकी के घूमने गए हुए थे। अब सभी बच्चे आराम से बैठकर खेल रहे थे सिवाय वीइंग के। वीइंग सबसे अलग बैठा हुआ था, उसे अपनी मोम से बात करनी थी, उसका मन नहीं लग रहा था, वो अपनी मोम से बात करना चाहता था। इसीलिए वीइंग ने चिरैन को बोला कि प्लीज़ मेरी मोम को कॉल कर दो। तो चिरैन बोलता है मेरे पास तुम्हारी मोम का नंबर नहीं है, एक मिनट, कोई बात नहीं, मैं वांगची की मोम को कॉल करता हूँ, वो तुम्हारी मोम के आसपास ही होंगी, वो तुम्हारी बात करवा देंगी उनसे। तो जो चिरैन है वो वांगची की मोम यी को कॉल करता है और बोलता है कि विंग की मोम से बात करवाने के लिए। तो जो यी है वो बताती हैं कि विंग की मोम तो गुफा के अंदर है और हम तो गुफा से बाहर घूम रहे हैं, एक मिनट तुम रुको थोड़ा सा, मैं जाती हूँ अंदर बात करवाती हूँ। तो जैसे ही वांगची के पेरेंट्स अंदर जाते हैं गुफा के तो देखते हैं कि वहाँ पर तो कुछ गुंडों ने हमला कर रखा है जिसमें विंग के पेरेंट्स की जान चली गई है। और फिर जैसे ही चिंग हैंग चुन और ये वहाँ जाते हैं तब उनकी भी जान ले ली जाती है गुंडों द्वारा। अब बताओ इसमें विंग की क्या गलती है? पर चिरैन को तो यही लगता है कि इसमें विंग की गलती है, क्योंकि विंग अगर नहीं बोलता ये और चिंग हैंग चुन को उसके पेरेंट्स के पास जाने के लिए तो शायद ये और चिंग हैंग चुन जिंदा होते, शायद उनकी जान नहीं गई होती अगर वो विंग के पेरेंट्स के पास नहीं गए होते। इसीलिए इसमें विंग की ही गलती है, चिरैन को इसीलिए ऐसा लगता है। ये और चिंग हैंग चुन गुफा के बाहर घूम रहे थे, वी चांग से और कांग से सैरेन गुफा के अंदर थे।
और यू और फेंगमियान जंगलों में घूम रहे थे बहुत दूर, इसीलिए वो अभी जिंदा हैं। फेंगमियान और यू ने विंग को अडॉप्ट कर लिया था, अपने साथ ले गए थे। लैन चिरैन ने शिचैन और वांगची का ख्याल रखा था, पर चिरैन ने विंग का पीछा नहीं छोड़ा। वो तीसरे दिन जियांग हाउस जाता और विंग को बुरे भले शब्द बोलता, बुरी बुरी बातें बोलता जो कि नहीं बोलनी चाहिए थी, क्योंकि विंग छोटा सा बच्चा था। ऐसे ही एक दिन लैन चिरैन विंग के पीछे पड़ा हुआ था, विंग को मार रहा था, विंग भाग रहा था। गलती से चिरैन का हाथ विंग पे लग जाता है, विंग सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है, जिसके बाद से विंग की याददाश्त चली जाती है। तब चिरैन को फील होता है कि हाँ, मेरी गलती की वजह से विंग के साथ ऐसा हुआ है। आज विंग को कुछ हो जाता तो चिरैन खुद को माफ़ी नहीं कर पाता। उसके बाद से चिरैन को अपनी गलती समझ आ गई कि वो कब से एक छोटे से बच्चे को परेशान कर रहा था, उस पर झूठा इल्ज़ाम लगा रहा था। फिर चिरैन ने यू के साथ मिलकर प्लान बनाया कि कैसे विंग और वांगची की शादी कराई जाए। अभी यहाँ पर फ्लैशबैक ख़त्म हो जाता है। चिरैन को दिखाया जाता है जो कि रोते रोते वांगजी को ये सब बता रहा था। वांगजी भी बोल रहा था कि हाँ, इसमें तो विंग की कोई गलती नहीं थी, विंग को तो उल्टा ज़्यादा सफ़र करना पड़ रहा है। एक रूम है जिसमें विंग लेटा हुआ है, उसके सर पे पट्टी बंधी हुई है, उसके पास में एक इंसान बैठा हुआ है। विंग धीरे धीरे आंखें खोलता है और और उस इंसान को बोलता है डैड। विंग अपना हाथ उठाता है उस इंसान को छूने के लिए, पर वो इंसान गायब हो जाता है। विंग ज़ोर से चिल्लाता है डैड। तभी रूम में कोई भागते हुए आता है, वो मिस्टर मो थे। वो आते हैं, विंग के पास बैठते हैं, बोलते हैं विंग क्या हुआ है, तुम्हारे डैड कहाँ है तुम्हारे डैड? विंग क्या तुम्हें कोई बुरा सपना आया था? विंग बोलते हैं नहीं, मैंने अपने डैड को देखा यहाँ। मिस्टर मो बोलते हैं डैड को? विंग बोलता हाँ, मेरे डैड we चांग से, वो यहाँ बैठे हुए थे, वो मुझे देख रहे थे, मैंने जैसे ही उन्हें छुआ वो भाग गए, वो गायब हो गए, मैं क्या करूँ? मिस्टर मो सुनकर चौंक जाते हैं, बोलते हैं विंग तुमने किसको देखा? विंग बोलते हैं मेरे डैड को, वी चांग से, वो मेरे डैड है ना। मिस्टर मो बोलते हैं विंग क्या तुम्हें सब याद आ गया? विंग बोलते क्या? मिस्टर मो बोलते हैं हाँ। विंग तुम्हें पता है लास्ट टाइम क्या हुआ था? विंग बोलते हैं क्या हुआ था? तब विंग को याद आता है कि हाँ, वो रोड पे भटक रहा था, बारिश आई थी और अचानक से उसके सामने एक गाड़ी आकर रुकी थी, जिस वजह से विंग का बैलेंस बिगड़ गया था और उसका सर एक पत्थर से जा टकराया था। विंग बोलता हाँ। विंग अपने सर को छूता है, बोलता मुझे चोट लगी है। मिस्टर मो बोलते हैं हाँ तुम्हें चोट लगी है, पर ज़्यादा गहरी नहीं है, तुम ठीक हो जाओगे और मुझे लगता है कि तुम्हें कुछ याद आया है। विंग बोलता है हाँ मुझे सब कुछ याद आ गया है, दस साल पहले का भी और दस साल बाद का भी, मुझे सब कुछ याद आ गया है डैड। इस पे मिस्टर मो खुश हो जाते हैं, बोलते हैं विंग तुम दो दिनों से गायब हो, मैंने तुम्हारी फैमिली को नहीं बताया, क्या मैं बता दूं? विंग बोलता हाँ अब बता दो, वो बहुत परेशान हो गए होंगे ना।
और अंकल चिरैन वो तो मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे थे, अब मैं उन्हें बताऊंगा कि मेरी कोई गलती नहीं थी। अब मिस्टर मो जियांग फैमिली को बता देते हैं। जैसे जियांग फैमिली को पता चलता है कि विंग मिस्टर मो के घर पर थे तो उन्हें गुस्सा आता है कि उन्होंने तो पहले ही उनसे पूछा था ना, तब तो उन्होंने मना कर दिया, अब कैसे वो बोल रहे हैं। पहले तो वो अच्छे से गुस्सा उतारते हैं मिस्टर मो पे, फिर उन्हें धन्यवाद बोलते हैं कि उन्होंने विंग का ख्याल रखा अच्छे से। अब सब विंग को अपने घर वापस ले आते हैं। अब मो फैमिली भी वहीं पर थी, लान फैमिली भी वहीं पर थी, जियांग फैमिली भी वहीं पर थी, अलग से शुयांग और नी हुएसेंग और वेनिंग वो भी वहीं पर थे। अब इन सबको दिखाया जाता है। विंग अंकल चिरैन को बोल रहा था, आपने मुझ पे झूठा इल्ज़ाम लगाया था, आप इतने गंदे क्यों हो, मैंने बोला था ना आपको मेरी कोई गलती नहीं है। चिरैन खुश हो जाता है, विंग को गले से लगा लेता है, बोलता है हाँ बेटा तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, सब गलती तो मेरी थी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, मुझे माफ़ कर दो। विंग बोलता आपकी वजह से मेरी याददाश्त चली गई, मैं अपनी पुरानी मेमोरी सब भूल गया। अब चिरैन बोलते हैं मेरे बच्चे तुम तो अभी भी बच्चों की तरह कर रहे हो, वो मुझसे गलती से हो गया था, मैं तुम्हें चोट पहुंचाना नहीं चाहता था, मैं तो बस तुम्हें डरा रहा था, मुझे गुस्सा आ गया था ना। विंग बोलता हम्म वैसे भी कोई बात नहीं, उस टाइम पर आपने भी अपने भाई को खोया था। हम्म। अब यू विंग के पास आती है और फिर बोलती है विंग क्या हुआ तुम्हें। उसे गले से लगाती है, बोलती है विंग तुम भाग क्यों गए थे। विंग बोलता है मैंने आपकी बातें सुन ली थी। यू बोलती है पर वो तो हम ऐसे ही बातें कर रहे थे, हमारी थोड़ी सी लड़ाई हो गई थी, वो फेंगमियान नहीं चाहते थे कि तुम वांगची से शादी करो और मैं तुम्हारी शादी करवाना चाहती थी। ये सुनकर विंग की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं। विंग बोलते क्या? यू बोलते हैं हाँ, पर तुम भाग क्यों गए, तुम्हें मुझसे बात करनी चाहिए थी ना कि अगर तुमने वो सब सुन भी लिया था तो मैं तुम्हारी गलतफहमी दूर कर देती। विंग बोलता बस पता नहीं, उस टाइम मैंने जो सुना वही सच समझ लिया, क्योंकि मुझे अपनी बचपन की बातें याद नहीं थी ना, इसीलिए मुझे बुरा लगा और मैं भाग गया। बस मुझे भागना नहीं चाहिए था, मुझसे गलती हो गई, पर एक बात अच्छी हुई, मेरा एक्सीडेंट हुआ और मेरी याददाश्त वापस आ गई। ये सुनकर यानली बोलती है विंग तुम पागल हो क्या, ऐसे क्यों बोल रहे हो, तुम जैसे भी थे ठीक थे। हम्म, एक्सीडेंट होना ज़रूरी था, तुम्हारे सर पे चोट लग गई। विंग बोलता है ये तो थोड़ी सी है। यानली बोलती है अच्छा तुम बच्चे वाले अवतार में फिर से आ गए। विंग बोलता हाँ अभी तो मैं तीन साल का हूँ। यानली बोलती है अच्छा तीन साल के हो, बीस साल के हो गए हो तुम। विंग बोलता हाँ शीचे आप ऐसे क्यों बोल रही हो। यानली बोलती है ठीक है ठीक है, मेरे तीन साल के आशियान मैंने तुम्हारे लिए सूप बनाया है, चलो। विंग बोलते क्या मेरा फेवरेट सूप? यानली बोलती है हाँ तुम्हारा फेवरेट, चलो। यानली विंग का हाथ पकड़ कर ले जाती है और उसे सूप पिलाती है। विंग बच्चों की तरह बैठकर सूप पीता है। सब विंग को देखकर खुश हो जाते हैं।
अब विंग सूप पीते पीते रुक जाता है और फिर से यू के सामने आकर खड़ा हो जाता है, बोलता है मोम आपको कैसे पता कि वांगची और मैं एक दूसरे से प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं? यू बोलती है क्योंकि तुम्हारा प्यार और वांगची का प्यार ये मेरी और चिरैन की चाल थी। विंग बोलते क्या मतलब हमें फंसाया गया है? यू बोलते हैं हाँ तुम दोनों को फंसाया गया है मेरे और चिरैन के बनाए गए चाल में। विंग बोलते क्या? यू बोलते हैं हाँ मैं और चिरैन चाहते थे कि तुम और वांगची एक दूसरे से शादी कर लो, पर प्यार करने के बाद, ठीक है? विंग बोलते पर क्यों, आप ऐसा क्यों चाहते थे? एक मिनट, और ये खड़ूस अंकल चिरैन ये भी चाहते थे कि मैं और वांगची एक दूसरे से शादी कर लें? ये बोलते हैं हाँ ये तुम्हारे खड़ूस अंकल भी चाहते थे। अब ये खड़ूस अंकल चिरैन हंसने लगते हैं ये सुन करके। अब चिरैन बोलते हैं तो विंग क्या तुम मेरे नेफ्यू से शादी करोगे? विंग बोलता हाँ ज़रूर, उनसे तो मैं प्यार करता हूँ बहुत ज़्यादा। ये सुन करके सबके सब हंसने लगते हैं। वांगची सबके सामने आ करके विंग को कस करके गले लगा लेता है, फिर बोलता है विंग तुम कब उनसे शादी करना चाहते हो बताओ ना। विंग बोलता है तुम्हें पता है मुझे लगा था कि मेरी वजह से तुम्हारे पेरेंट्स की डेथ हुई है, इसीलिए मैं खुद को दोषी मान रहा था और मैं सोच रहा था कि मुझे तो खुश रहने का हक ही नहीं है, इसीलिए मैं भाग गया। उस दिन मैं इसीलिए तो रो रहा था और तुम सोच रहे थे कि मॉम शादी के लिए नहीं मानी, इसलिए मैं रो रहा हूँ, तुम सच में बुद्धू हो। <laughs> वांगची सुनकर हंसने लगता है, फिर बोलता है विंग तुम इतने क्यूट कैसे बन गए, एकदम बच्चे की तरह। विंग बोलता है क्योंकि मैं बच्चा ही तो हूँ, अभी तो बताया था मैं तीन साल का बच्चा हूँ। वांगची हंसने लगता है, फिर बोलता है ठीक है फिर तो मुझे इंतज़ार करना होगा तुमसे शादी करने के लिए तुम्हारे बड़े होने तक। विंग बोलता है नहीं मैं बच-, मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं बड़ा हो गया हूँ, हम्म, मैं बड़ा हो गया हूँ और मैं कल ही शादी कर रहा हूँ। वांगची बोलता है क्या कल? विंग बोलता है हाँ कल, पढ़ाई बाद में करेंगे पहले शादी करेंगे। वांगची बोलता है क्या? विंग बोलता है हाँ मैंने बोल दिया ना कल शादी, नहीं तो कभी नहीं। वांगची उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई थी। यू आगे आती है, बोलती है हाँ मेरे बेटे ने जो बोल दिया वो होकर रहेगा। अगर विंग चाहता है कल शादी करना तो शादी कल ही होगी। विंग ठीक है। विंग बोलता हाँ अब मैं बड़ा हो चुका हूँ और कल मेरी शादी है तो अभी मुझे आराम करना चाहिए, है ना मॉम? यू बोलते हैं हाँ विंग। विंग बोलता है हम्म और हाँ वांगची कल सुबह मेरे साथ चलना, हमें सूट भी तो सिलेक्ट करना होगा ना वेडिंग के लिए। वांगची हाँ में सर को हिलाता है, बोलता है ओके बॉस। अब विंग बोलता है ठीक है तो अब आप सब आराम कीजिए, मेरा मतलब है शादी की तैयारियां कीजिए और मैं चला आराम करने। हो गॉड कितना काम होता है शादी पे। अब विंग ऐसा बोलकर चला जाता है। सबके सब विंग के इस बिहेवियर पे हंसने लगते हैं, फिर बोलते हैं <laughs> हमारा दस साल पहले वाला विंग वापस आ गया। अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर विंग आराम से सो रहा है और उसका रूम कोई तो जोर जोर से पीट रहा है। वो यानली है, चिल्ला रही है विंग दरवाज़ा खोलो, तुम्हें शॉपिंग करने भी तो जाना है। विंग बोलता है सोने दो ना, बहुत टाइम बाद सो रहा हूँ। यानली बोलती है सो जाना बाद में, अभी उठ जाओ, आज तुम्हारी शादी है। विंग बोलते नहीं मैं उठ नहीं सकता, आपको नहीं पता हॉस्टल में वांगची ने एक बार मुझे बोला था कि शादी के बाद वो मुझे सोने नहीं देगा।
यानली सुनकर हंसने लगती है, फिर बोलती है विंग ये तुम कैसी बातें कर रहे हो, दरवाज़ा खोलो, अभी तुम्हें सूट भी सिलेक्ट करने हैं, चलो उठो। अब हमें सीधा स्टेज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांगची खड़ा हुआ है, विंग का इंतज़ार कर रहा है। विंग के साथ तीन तीन इंसान चलते हुए आ रहे हैं। विंग का एक हाथ पकड़ रखा है फैंगमियान ने, दूसरा हाथ पकड़ रखा है मिस्टर मो ने, और उसके पीछे पीछे चल रहा है जियांग चैंग। हम्म, अब विंग को लेकर आते हैं और विंग का हाथ जो है वांगची के हाथों में दे दिया जाता है। अब ऐसे ही वो दोनों जो है एक दूसरे के साथ प्रॉमिस करते हैं एक साथ रहने का, एक दूसरे से प्यार करने का, और फिर एक दूसरे को किस करते हैं। और फिर वांगची विंग के कान में बोलता है, विंग मैं तुम्हें सोने नहीं दूंगा। विंग वांगची के कान में जाके बोलता है, वांगची तुम्हें मेरा सीक्रेट नहीं पता। वांगची बोलता है क्या? विंग बोलता है मैं तुम्हें बेबी दे सकता हूँ। वांगची बोलता है क्या? विंग बोलता है हाँ ये मेरा सीक्रेट है। वांगची बोलता है मैंने सुना नहीं, ठीक से बोलो। विंग चिल्ला कर बोलता है मैं तुम्हें बेबी दे सकता हूँ। वांगची बोलता है क्या सच में? विंग बोलता है हाँ। वांगची बोलता है ओके, मैंने ये सुना तो था कि मेल भी प्रेग्नेंट हो सकते हैं, कुछ स्पेशल मैन ऐसे होते हैं, तो तुम भी उनमें से एक हो। विंग बोलता हाँ। वांगची बोलता है ओके मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। विंग पर तुमने मुझे ये पहले क्यों नहीं बताया? विंग बोलता है क्योंकि ये एक सीक्रेट था। वांगची बोलता है पर तुम्हें मुझे तो बताना चाहिए था ना, उस टाइम तो बताना चाहिए था जिस टाइम पे हम हमने डेट करना शुरू किया था। विंग बोलता हाँ क्योंकि मुझे आज के दिन का इंतज़ार था, आज का दिन स्पेशल है ना। वांगची बोलता हाँ आज का दिन स्पेशल है, आज हमारी शादी हुई है। विंग बोलता हाँ आज का इंतज़ार था मुझे। वांगची बोलता हम्म विंग अब तो तुम बचने नहीं वाले, <laughs> तुम्हें तो पूरी क्रिकेट टीम खड़ी करनी पड़ेगी। विंग बोलता क्या? वांगची बोलता हाँ अब चलो। विंग बोलता कहाँ? वांगची बोलता वेडिंग चैम्बर में। विंग बोलता पागल हो क्यों, क्या यहाँ पर इतने सारे गेस्ट हैं? वांगची बोलता सब भाड़ में जाए, अब तो मुझे बेबी चाहिए। वांगची ऐसे बोलते हुए विंग को खींच कर ले जाता है। अब सीधा अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर विंग वांगची को बोल रहा है वांगची प्लीज़ पूरी रात हो गई है, अब तो सोने दो। वांगची बोलता है नहीं मुझे बेबी चाहिए। विंग बोलता है हो जाएगा ना प्लीज़, इतना काफ़ी है। वांगची बोलता है नहीं मुझे ट्विंस चाहिए। विंग बोलता है ओह गॉड तुमने मुझे फंसा के रख दिया है, मुझे तो तुमसे शादी ही नहीं करनी चाहिए थी, अगर शादी कर भी ली थी तो ये नहीं बताना चाहिए था। वांगची बोलता है क्या तुम मुझसे ये छुपाते? विंग बोलता प्लीज़ ना वांगची तुम लड़ो मत प्लीज़, अब तो छोड़ दो। वांगची बोलता है नहीं। विंग बोलता प्लीज़ ना। वांगची बोलता है हम्म ठीक है। अब वांगची हट जाता है और विंग को प्यारी सी किस करता है। विंग और वांगची के रूम के बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर यू, फेंगमियान और चिरैन खड़े हुए हैं और बोल रहे हैं हम्म आखिरकार चिंग हैंग चून यी और कांगसी सैरन और वी चांगसे की आखिरी इच्छा पूरी हुई, आज उनकी आत्माओं को शांति मिल जाएगी, आज हम सब बहुत खुश हैं, आज रात को तो पार्टी होनी चाहिए। और अंदर विंग और वांगची एक दूसरे को किस कर रहे थे और इसी के साथ हमारी एक प्यारी सी स्टोरी ख़त्म हो जाती है।
आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर देना। और अब मिलेंगे कुछ दिनों के बाद, कुछ दिनों बाद मैं सच में वन शॉट फैन फिक्शन की बरसात करने वाली हूँ और आप सब भीगने वाले हैं। <laughs> तो ओके गाइज, आज के लिए इतना ही। अब मिलेंगे अगले फैन फिक्शन में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखना। Bye bye.